हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका ट्यूटर जितेश वाधवानी। और बच्चों सबसे पहले अपन क्या करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा अपने बारे में बता देता हूं, ठीक है। अबाउट मी है ना, ये मैं हूं, मैं अपने बारे में बता देता हूं। तो यार मैंने ग्रेजुएशन कर रखी है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। एम आई टी एस एक कॉलेज है, Madhav institute of technology and science, वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन कर रखी है और मेरा seven point seven C G P A बना है ना, जो कि ऑनर्स की डिग्री रहती है, ठीक है। उसके बाद यार मैंने अपना एम बी ए कर रखा है I I F M, Indian Institute of Forest Management से, ठीक है, जिसमें मुझे फर्स्ट डिवीजन मिला है, है ना। और मेरे यार 95 प्लस परसेंटाइल बने हैं कैट और जेट एग्जाम में, ठीक है। और अब अपन इस वीडियो में क्या करेंगे, हम P Y Q previous years questions करेंगे, ठीक है, गेट एग्जाम के। गेट में जो जनरल एप्टीट्यूड क्वेश्चन होता है ना, और तुम जानते हो यार कैट और जेट का लेवल रहता है वो बहुत टफ रहता है गेट से, है ना। तो मेरे इसमें 95 प्लस परसेंटाइल आए हैं इन दोनों एग्जाम्स में, ठीक है। तो इसलिए यार मैं क्या कराने वाला हूँ, तुम्हें पी वाई क्यू कराने वाला हूँ जनरल एप्टीट्यूड गेट एग्जाम वाले, ठीक है। तो देखो यार अपन सीधा क्वेश्चंस उठाते हैं ना, अपन सीधा क्वेश्चंस उठाते हैं और उसके थ्रू कंसेप्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखो ये gate 2020 मैकेनिकल का क्वेश्चन है। सारे के सारे क्वेश्चंस जो मैंने इसमें लिए हैं वो मैकेनिकल 2020 में आए हैं, ठीक है। तो तुम्हें ये सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो यार, it was estimated that 53 men can complete the strip in a newly constructed highway connecting cities P and Q in 10 days, ठीक है। इसमें तुमसे क्या बोल रहा है कि 52 लोग 10 दिन में कंप्लीट करते हैं ये जो काम है। पी और क्यू के बीच में कुछ हाईवे बन रहा होगा, ठीक है, उसको 52 लोग 10 दिन में बनाते हैं, ये तुमसे बोल रखा है, ठीक है। Due to an emergency 12 man were sent to another project. अब क्या हुआ, कुछ इमरजेंसी के कारण 12 लोगों को कहीं और दूसरे प्रोजेक्ट में भेज दिया गया, ठीक है। तो 12 जो लोग थे इसमें से दूसरे प्रोजेक्ट में चले गए। How many number of days more than the original estimate will the required work be completed, ठीक है। अभी क्या था, 10 दिन में काम कंप्लीट हो रहा था, लेकिन जब तुम इसमें से 12 लोगों को हटा दोगे, है ना, तो 52 में से तुम 12 को हटा दोगे तो 40 लोग बचेंगे, ठीक है। अब वो 40 लोग कितने दिन में काम तुम्हारा खत्म करेंगे, एक्स डेज में, ये तुम्हें निकालना है, ठीक है। तो यार देखो इसमें टाइम एंड वर्क का जो कंसेप्ट यूज होगा वो है M D H upon W जो है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है। मतलब man one into days one into hour one upon work one equal to man two into days two into hour two upon work two, ठीक है। क्योंकि यार देखो तुमने लोग कम कर दिए है ना, तो अब जो तुम्हें दिन लगेंगे वो ज़्यादा दिन लगेंगे, है ना। अब ये पूछ रहा तुमसे कितने ज़्यादा दिन लगेंगे काम होने में, तो तुम्हें ये फंडा पता होना चाहिए, M D H by W constant, ठीक है। अब इसी फॉर्मूले को अपन इसमें लगा दो तुम, तो पहले केस में तुम्हें मैन कितने दिए हुए हैं, 52 मैन, ये देखो 52 मैन, ठीक है। कितने दिन में काम को कंप्लीट कर रहे हैं, 10 दिन में। यहाँ पे अपने को आवर्स नहीं दे रखा, कितने घंटे एक दिन में करते हैं काम, और अपने को वर्क जो है वो सेम ही है, मतलब जितना वर्क ये 52 लोग कर रहे हैं उतना ही वर्क यहाँ पे 40 लोग करेंगे, तो वर्क वर्क कैंसिल होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे वर्क को डब्ल्यू बोल दो तुम। अब ये किसके बराबर हो जाएगा, दूसरे टाइम में मैन कितने हो गए तुम्हारे, 40, ठीक। और तुम्हारा ये जो है डेज, ये कितने लगने वाले हैं वही तुम्हें निकालना है, है ना, कितने ज़्यादा लग, और वर्क तो सेम ही है तो ये कैंसिल हो गया। अब ये तुम्हारी इक्वेशन बन गई, है ना, इक्वेशन क्या बन गई, forty x equal to fifty two into ten, ठीक। तो ये जीरो से जीरो कटा, ये फोर वन ज़ा फोर, है ना, वन कैरी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू आ गई 13। इसका मतलब क्या है कि ये 13 है, 40 लोग 13 दिन में काम खत्म करेंगे। अब तुमसे क्या पूछा था इस क्वेश्चन में, how many number of days more than the original estimate. तो ओरिजिनल एस्टीमेट क्या था, 10 दिन का। अब इनको कितने दिन और ज़्यादा लग रहे हैं ओरिजिनल एस्टीमेट से, तो 3 दिन और लग रहे हैं, है ना, क्योंकि ओरिजिनल एस्टीमेट था 10 का, इनको लग रहे हैं 13, तो इसका डिफरेंस कितना हो गया, 3 डेज, ठीक। तो यहाँ पे तुम्हारा 3 डेज इसका आंसर हो जाएगा, है ना, इसका आंसर है 3 डेज। चलो तुम ये क्वेश्चन समझ चुके हो, अब अपन आगे चलते हैं ना। देखो इस क्वेश्चन में तुमसे क्या बोल रहा है, there are 5 levels P Q R S T, ठीक है। इस क्वेश्चन में तुम्हें 5 लेवल दे रखे हैं in a linear supply chain before the product reaches the customer as shown in the figure, ठीक है। तो यार प्रोडक्ट सीधा सीधा कस्टमर के पास तो आता नहीं है, है ना, ये कस्टमर हो तुम हो मान लो, ये हम लोग हैं, और यहाँ पे जो प्रोडक्ट है वो अलग अलग स्टेजेस से पास होता है, ठीक है। पहले मतलब उसमें एक पार्ट लगेगा, फिर दूसरा पार्ट लगेगा, फिर टेस्टिंग होगी उसकी, ठीक है, फिर उसकी मार्केटिंग होगी, ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस से पास होता है, तो वो तुम्हें बता रखा है। At each 5 levels the price of the product is increase by 25%। Her level पे क्या हो रहा है, प्राइस बढ़ती जा रही है प्रोडक्ट की, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ काम हो रहा है ना, एक प्रोडक्ट उसका पार्ट लग रहा है, उसकी मार्केटिंग हो रही है, समझ रहे हो, उसकी पैकेजिंग हो रही है, तो उसकी प्राइस बढ़ती जा रही है, 25% से उसकी प्राइस बढ़ती जा रही है, ठीक। If the product is produced at level P at the cost of 120 per unit, अच्छा जब प्रोडक्ट यहाँ पर है तो उसकी कॉस्ट दे रखी है 120 रुपीज़ पर यूनिट की, एक यूनिट की कॉस्ट यहाँ पे इसकी 120 है। What is the price paid by the customer, तो कस्टमर कितना पैसा देगा उस प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। तो जैसे ही प्रोडक्ट यहाँ पे पहुंचेगा 25% बढ़ जाएगी, यहाँ पहुंचेगा 25% बढ़ जाएगी, इस तरीके से चलता रहेगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तुम्हें ये समझना है 25% बढ़ने का मतलब क्या होता है। तो मान लो पहले कुछ भी प्राइस रही है, एक्स प्राइस है, ठीक है, तो बाद में प्राइस कितनी हो जाएगी, ये हो गई ओल्ड प्राइस, तो न्यू प्राइस कितनी हो जाएगी 25% बढ़ने के बाद, पुरानी प्राइस प्लस 25%, पच्चीस बाई हंड्रेड ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये कितनी हो गई x plus zero point two five times of x, मतलब one point two five times of x, ठीक है। तो जो तुम्हारी न्यू प्राइस हो जाएगी ना वो 1.25 टाइम्स हो जाएगी, समझ रहे हो तुम। जो तुम्हारी न्यू प्राइस है उसमें पुराना प्राइस तो है ही है, प्लस 25% और जुड़ गया है, मतलब 1.25 टाइम्स हो जाएगी न्यू प्राइस। इसका मतलब मैं क्या बोल सकता हूँ, इसका मतलब तुम ये बोल दोगे कि जो क्यू पे प्राइस होगी, ठीक है, वो होगी 1.25 टाइम्स ऑफ जो प्राइस पी पे थी, ठीक। फिर जो उसके बाद आर पे प्राइस होगी वो हो जाएगी 1.25 टाइम्स ऑफ जो प्राइस क्यू पे थी। इसी तरीके से तुम चलते जाओगे, एस पे जो प्राइस थी वो 1.25 टाइम्स है ना, टी पे आएगी वो 1.25, फिर कस्टमर के पास जो आएगी वो 1.25 इसकी होगी। तो तुम्हारा 1.25 कितनी बार हो गया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और पांच बार, ठीक। तो जो कस्टमर को प्राइस देनी पड़ेगी वो हो जाएगी जो पी पे प्राइस थी 120 रुपीज़ मल्टीप्लाइड बाय 1.25 की पावर 5, ठीक है।
क्योंकि देखो एक बार बढ़ी, दूसरी बार बढ़ी, तीसरी बार बढ़ी, चौथी बार बढ़ी और पांचवी बार बढ़ी, तो ये इस तरीके से पांच बार 1.25 टाइम्स बढ़ गई और ओरिजिनल क्या थी 120। तो जब तुम कैलकुलेटर तुम्हें गेट में मिलता है तो तुम इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा 366.21, ठीक है। कैलकुलेटर में इसको डाल देना और तुम्हारी ये वैल्यू आ जाएगी 366.21 इसका आंसर है, ठीक है। तुम समझ गए इस क्वेश्चन के कंसेप्ट को, है ना। चलो अब अपन आगे चलते हैं। देखो इस क्वेश्चन में तुमसे क्या बोल रहा है, an engineer measures three quantities X Y Z in an experiment, ठीक है। तो इंजीनियर लोग तो खुराफाती होते हैं भैया, एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। तो ये तीन क्वांटिटी उसने मेजर करी, ठीक है। लड़की थी, she finds that they follow the relationship that is represented in the figure below. तो उसको कुछ इस तरीके की रिलेशनशिप मिली, the product of X and Y are linearly varies with Z, ठीक है। एक्स और वाई का जो प्रोडक्ट है, है ना, मतलब एक्स इंटू वाई का जो प्रोडक्ट है वो लीनियरली वेरी कर रहा था जेड के साथ, वो जेड के साथ था, लीनियरली वेरी कर रहा था, ठीक है, मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था कह सकते हो तुम। चलो then which of the following statement is false, ठीक है, तो कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स होगी ये तुम्हें बताना है। For fixed X Z is proportional to Y, ठीक है, अगर तुम एक्स को फिक्स कर लो तो जेड तुम्हारा वाई के प्रोपोर्शनल है, अगर तुम जेड को फिक्स कर लो तो एक्स वाई के प्रोपोर्शनल है, X Y by Z constant है, ठीक है, और for fixed Y X is proportional to Z, इस तरीके से है। चलो इसमें तुम क्या करोगे यार, तुम्हें दे रखा है कि एक्स वाई जो है वो जेड के लीनियरली प्रोपोर्शनल है, है ना। तो देखो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या रहती है, y equal to M X plus C, ये तुम्हें पता है, ठीक है। तो लेकिन जब स्ट्रेट लाइन ओरिजिन से पास करती है तो c की वैल्यू जीरो हो जाती है क्योंकि c इंटरसेप्ट होता है, तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बन जाती है y equal to M x, ठीक है, ये तुम जानते हो। यहाँ पे y क्या रहता है, y एक्सिस को जो रिप्रेजेंट कर रहा होता है, और x रहता है जो x एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है। इस केस में देखो, इस केस में तुम्हारा y एक्सिस को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स वाई का प्रोडक्ट, ठीक। तो तुम y की जगह पे लिख दोगे x into y is equal to m times of, ठीक है ना। तो यार देखो यहाँ पे तुम्हारा x को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, z, है ना, x को z रिप्रेजेंट कर रहा है, तो तुम यहाँ पे लिख दोगे z, ठीक। तो ये तुम्हारी इक्वेशन बन जाएगी x y is equal to m z, ठीक है। अब देखो इसी इक्वेशन से अपन सॉल्व कर लेंगे इस क्वेश्चन को, है ना। देखो सबसे पहली चीज तो मैं क्या बोल रहा है, for fix X Z is proportional to Y, ठीक है। तो तुम अगर यहाँ पे एक्स को फिक्स कर लो, है ना, अगर तुम्हारा एक्स फिक्स हो जाए मतलब कांस्टेंट हो जाए, तो तुम इसको लिख सकते हो F Y is equal to M Z, ठीक है। एम बी क्या होता है, स्लोप होता है एम बी, है ना। तो y is directly proportional to z, ठीक है, मतलब z is proportional to y या y is proportional to z, तो ये चीज़ तो हो गई तुम्हारी ट्रू, ठीक। दूसरी चीज़, for fixed z x is proportional to y, अगर तुम z को फिक्स कर लो, ठीक है, अगर तुम z को फिक्स कर लोगे तो इक्वेशन क्या बन जाएगी तुम्हारी, x y equals to m, यहाँ पे z फिक्स हो चुका है, मतलब ये पूरी की पूरी चीज़ क्या कांस्टेंट है, ठीक, मतलब x is inversely proportional to y आ रहा है तुम्हारा, है ना, लेकिन ये कह रहा है x is proportional to y, गलत।
X is inversely proportional, proportional means directly proportional, ये डायरेक्टली कह रहा है, तो यही इसका आंसर फॉल्स होगा, ठीक है, ये फॉल्स है। यहाँ पे देख लो X Y by Z constant, सही बात है यहाँ पे, क्योंकि देखो इसी इक्वेशन से अपन लिख सकते हैं X Y upon Z is equal to M, जो कि स्लोप होती है, जो कि कांस्टेंट होती है, ठीक, तो ये चीज़ भी सही है। यहाँ पे आ जाओ, for fixed Y X is proportional to Z, अगर तुम वाई को फिक्स कर लो, है ना, वाई फिक्स कर लो तो X is equal to M Z आ जाएगा, मतलब X is proportional to Z, ठीक है। तो इस तरीके से अपन ने देख लिया, इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलो अपन आगे चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन देखने में तो मैं कितना बड़ा सा लग रहा है, लेकिन बहुत आसान है ना यार। देखो बेसिक फंडा रहता है general aptitude का या किसी भी एग्जाम का, जितना बड़ा क्वेश्चन होगा ना उसका आंसर उतना ही छोटा होगा, और जितना छोटा क्वेश्चन होगा उसका आंसर उतना ही ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है। तो तुम्हें बड़ा क्वेश्चन देख के डरना नहीं है ना, तुम्हें कॉन्फिडेंट फील करना है कि आंसर आसान है इसका। देखो the two pie charts given below shows the data of two student of total students and only girls registered in the different streams in a university, ठीक है। दो पाई चार्ट दे रखे हैं, एक टोटल स्टूडेंट्स को बता रहा है और एक गर्ल्स को बता रहा है, जितनी गर्ल्स एनरोल्ड हैं। If the total number of student registered are पाँच हज़ार and the total girls registered are पंद्रह सौ, ठीक है, then the ratio of boys enrolled in arts to girls enrolled in management is, ठीक है। तो अगर तुम्हें टोटल स्टूडेंट्स, ये जो सारे टोटल स्टूडेंट्स हैं वो पाँच हज़ार हैं और जो गर्ल्स एनरोल्ड हैं वो पंद्रह सौ हैं, ठीक। तो तुमसे रेशियो पूछ रहा है बॉयज़ जो आर्ट्स में इन्वॉल्व हैं, और चलो कोई दिक्कत नहीं है ना, कोई दिक्कत नहीं है। देखो सबसे पहले तुम्हें क्या निकालना है, बॉयज़ एनरोल्ड इन आर्ट्स, ठीक है। तो जो तुम्हारे बॉयज़ आर्ट्स में हैं वो तुम्हें निकालना है। चलो देखो ये कैसे निकालोगे तुम, पहले ये देख लो आर्ट्स में टोटल कितने लोग हैं, है ना। परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स बोल रहा है पाँच हज़ार का बीस परसेंट आर्ट्स में है। तो देखो मैं तुम्हें तरीका बताता हूँ, किसी भी नंबर का तुम्हें दस परसेंट निकालना है ना, तो तुम उसमें से एक जीरो हटा दो पीछे वाला, ठीक है, तो उसका दस परसेंट निकल जाएगा, है ना। जैसे मान लो कोई नंबर है हज़ार, उसका दस परसेंट क्या होगा, दस परसेंट का बेसिक मतलब क्या होता है, डिवाइड बाय टेन, ठीक है। तो उस नंबर को तुम डिवाइड बाय टेन करो, मतलब जो आखिरी डिजिट है उसको हटा दो अगर जीरो है, नहीं तो पॉइंट लगा दो उसके पहले, ठीक है। तो देखो इसमें ये हट के पाँच सौ आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, हज़ार, ठीक है। तो टोटल आर्ट्स में जो लोग हैं वो हैं तुम्हारे हज़ार, आर्ट्स में हज़ार लोग हैं। गर्ल्स कितनी है आर्ट्स में, थर्टी परसेंट, इस चीज़ का थर्टी परसेंट, इसका दस परसेंट अभी मैंने तुम्हें बताया निकालना वन फिफ्टी, है ना। थर्टी परसेंट कितना हो जाएगा, दस परसेंट वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी इंटू थ्री करो फोर फिफ्टी, ठीक। तो तुम्हारे यहाँ पे निकल गई फोर फिफ्टी गर्ल्स। तो मैं बॉयज़ चाहिए थे, तो बॉयज़ कितने हो जाएंगे, रिमेनिंग फाइव फिफ्टी हो जाएंगे बॉयज़, ठीक है। इसकी वैल्यू तुम्हारी निकल गई फाइव फिफ्टी। चलो देखो सेकंड पार्ट में तुमसे क्या बोल रहा है, इसमें सेकंड पार्ट में तुमसे बोल रहा है कि girls enrolled in management, management में कितनी गर्ल्स एनरोल्ड हैं, ठीक है। तो यार देखो मैनेजमेंट की गर्ल्स अगर तुम्हें निकालनी है ना, तो देखो मैनेजमेंट में कितनी है, पंद्रह परसेंट, तो दस परसेंट तुमने देखा था एक सौ पचास होता है, ठीक है। अब पाँच परसेंट बताओ क्या होगा, तुम्हें पता है इसका आधा हो जाएगा, है ना, दस परसेंट ये होता है, पाँच परसेंट हो जाएगा इसका आधा, ठीक है। तो इसका आधा कितना होगा, पचहत्तर, तो इन दोनों को जोड़ लो तुम, तो ये हो गया पाँच सात पाँच सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, एक और एक दो, तो ये आ गया तुम्हारा पंद्रह परसेंट, ठीक है। पंद्रह परसेंट आ रहा है इसका दो सौ पच्चीस, है ना। तो दो सौ पच्चीस गर्ल्स हैं जो मैनेजमेंट में इन्वॉल्व हैं। तो एक चीज़ तुम्हारे पास ये है और एक चीज़ तुम्हारे पास ये है, तो मैं इस दोनों का रेशियो चाहिए, तो चलो यार यहाँ पे रेशियो निकाल लो।
Five fifty upon two twenty five कितना हो जाएगा, फाइव से जाएगा वन वन जीरो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से चला जाएगा नाइन बार, फाइव टू ज़ा टेन, है ना, फाइव फाइव टू ज़ा टेन, वन कैरी, फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेंटी टू बाई नाइन इसका आंसर है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो तुम ट्वेंटी टू बाई नाइन इसका आंसर है। कितना आसान क्वेश्चन था यार। <laughs> सबसे पहले तुमने आर्ट्स के टोटल लोग निकाल के बॉयज़ निकाल दिए, फिर मैनेजमेंट की गर्ल्स तो तुम्हें सीधी मिल गई, तुमने इन दोनों का रेशियो ले लिया, ठीक है। तो यार दोस्तों उम्मीद करता हूँ तुम्हें सारी की सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, है ना। गेट के क्वेश्चंस अपन करेंगे, अभी सीरीज स्टार्ट हुई है। मैं क्या करूँगा, पिछले पाँच साल के जितने भी मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, जो तुम सोच सकते हो, जो भी ब्रांचेस होती हैं, उसमें जो भी general aptitude के क्वेश्चंस आए हैं तुम्हारे प्रीवियस ईयर के, उसको मैं ला करके तुम्हारे सामने रखूंगा, ठीक है, और तुम्हें सॉल्व कराऊंगा, जिससे तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा कि general aptitude बहुत आसान है, तुम उसे कर सकते हो। तो चलो यार बच्चों, अभी अपन इसको इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप बेटा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और जो भी करना चाहते हैं ना दिल खोल के करिए यार, क्योंकि ये ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा। चलिए बाय।